Hello everyone, welcome to you your YouTube channel the concept. जय हिंद टू ऑल। आज हमारे पास इंपॉर्टेंट टॉपिक है हिमाचल के जो Famous Painters हैं उनके बारे में आज हम इस वीडियो लेक्चर में बात करेंगे। इस वीडियो लेक्चर में हम बात करेंगे जो पुराने समय में ancient Painters रहे हैं उनके बारे में, मॉडर्न ईरा में जो Painters थे हिमाचल के उनके बारे में, Painters का कितना रोल रहा है पहाड़ी पेंटिंग को एनकरेज करने में, प्रमोट करने में, उसके बारे में। साथ में ही इस वीडियो लेक्चर में हम जानेंगे HIMBUNKAR के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं इस इंटरेस्टिंग लेक्चर को हिमाचल के Famous Painters के बारे में। वीडियो लेक्चर को शुरू करने से पहले आप सबके सामने एक क्वेश्चन है। आप सबको इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में करना है। क्वेश्चन है, oldest painting school of Himachal is. Himachal का सबसे पुराना पेंटिंग स्कूल कौन सा है? ए ऑप्शन है बसौली स्कूल, बी ऑप्शन है कांगड़ा स्कूल, सी ऑप्शन है अर्की स्कूल, डी ऑप्शन है चंबा स्कूल। इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट बॉक्स में कीजिए। चलिए शुरू करते हैं वेरी इंटरेस्टिंग वीडियो लेक्चर को। सबसे पहले शुरू करते हैं इंट्रोडक्शन के बारे में। नो Painters नो पेंटिंग्स। अगर कोई चित्रकार ही नहीं होगा तो फिर कोई चित्र भी तैयार नहीं होगा। इस बात का अभिप्राय है कि बिना Painters के कोई भी पेंटिंग तैयार नहीं की जा सकती है। Painters का बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल रहता है किसी भी सुंदर पेंटिंग्स को बनाने के लिए, क्योंकि Painters ना कि एक चित्र को बनाता है बल्कि एक किसी दृश्य को उस चित्र में प्रदर्शित भी करता है। पुराने समय के Painters के बारे में कहीं पे भी जानकारी नहीं दी गई है कि हिमाचल के कौन-कौन से पुराने समय में Painters थे। सतारहवीं शताब्दी के बाद ही जो हिमाचल के Famous Painter रहे हैं उनके बारे में थोड़ी बहुत जानकारी प्राप्त हुई है। बात करते हैं हिमाचल के इंपॉर्टेंट Painters के बारे में जो पुराने समय में रहे हैं। नंबर वन है निक्का पेंटर। ये हिमाचल के उन फेमस पेंटरों में से एक है जिनका बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल रहा है पहाड़ी पेंटिंग को प्रमोट करने में। ये पेंटर मिलेंगे आपको चंबा राजा राजा राज सिंह के समय काल के। इन्होंने चंबा पेंटिंग्स को एक पीक लेवल तक पहुंचाया है और इनके ही द्वारा जो चंबा पेंटिंग्स थी वो फेमस हुई है। इन्होंने चंबा स्कूल की पेंटिंग को भी काफ़ी एनकरेज किया है। तो कह सकते हैं one of the best painter हैं ये चंबा के। सेकंड है पंडित सेव।
ये भी एक महान Painters हैं और बेसिकली ये जाने जाते हैं पहाड़ी पेंटिंग्स के लिए। सतारहवीं शताब्दी में इन्होंने अपनी बहुत अच्छी सेवाएं दी जो भी गुलेर स्टेट की आर्ट थी उसको प्रमोट करने में। इनका बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल रहा है जो गुलेर राज्य की पेंटिंग्स थी उनको बनाने में, और उसके बाद इन्होंने अपनी सेवाएं दी कांगड़ा स्टेट को। इनके दो पुत्र थे, एक का नाम था मनाकू, दूसरे का नाम था नैनसुख। नेक्स्ट पेंटर है नैनसुख। नैनसुख जैसे कि हमने बात की, ये बड़े पुत्र थे पंडित सेऊ जी के। जो पेंटर थे पंडित सेऊ, उनके बड़े पुत्र थे। इनको जो कला थी पेंटिंग की वो अपने पिता से प्राप्त हुई। नैनसुख ने अपनी सेवाएं दी है राजा बलवंत सिंह के समय काल में, जो कि संबंध रखते हैं गुलेर रियासत से। 1743 के बाद नैनसुख ने अपनी सेवाएं गुलेर रियासत में प्रदान की पेंटर के तौर पे। इनका बहुत ही ज़्यादा कंट्रीब्यूशन रहा गुलेर स्टेट की पेंटिंग्स को प्रमोट करने के लिए। नेक्स्ट पेंटर है मनाकू। ये पंडित सेऊ पेंटर जी के सबसे छोटे बेटे थे। इन्होंने भी जो ग्रेटनेस थी पेंटिंग में काफ़ी हासिल की थी, यानी ये भी महान पेंटरों में से एक जाने जाते हैं। इनको भी जो कला है पेंटिंग की वो भी अपने पिता से प्राप्त हुई है। इन्हें one of the great pahari miniature painting का मास्टर माना जाता है। सिंपल शब्दों में कहें तो पहाड़ी मिनिएचर पेंटिंग इनके समय काल में काफ़ी उभर के आई है हिमाचल में, और इन्होंने अपनी सेवाएं दी हैं जब कांगड़ा के राजा थे राजा संसार चंद टू, उस समय इन्होंने अपनी सेवाएं कांगड़ा रियासत में दी और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पेंटर हैं कांगड़ा रियासत के और पहाड़ी मिनिएचर पेंटिंग के। नेक्स्ट पेंटर हैं फट्टू। ये मनाकू जो पेंटर थे उनके बड़े पुत्र थे। फट्टू जो पेंटर थे इनके द्वारा कुछ हाथ से बनाई गई पेंटिंग्स हैं, जैसे सतसाई सीरीज, लंबा ग्रौ बारामासा, रंगमाला। ये तीन ऐसी इंपॉर्टेंट पेंटिंग्स हैं जिनको फट्टू पेंटर के द्वारा बनाया गया। नेक्स्ट है किशन लाल पेंटर। ये मनाकू जो कांगड़ा रियासत के मुख्य पेंटर थे उस उनके छोटे बेटे थे। इन्हें एक और नाम से भी जाना जाता है, कौशला। कौशला के नाम से जाना जाता है। इनका इंपॉर्टेंट वर्क रहा है पेंटिंग में श्रीमद् भगवत पुराण को रिप्रेजेंटेशन देने में। इन्होंने चित्रकारी के थ्रू श्रीमद् भगवत पुराण को रिप्रेजेंट किया है।
ये भी जो कांगड़ा के राजा थे संसार चंद टू, उसी के समय काल में थे और इनका बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल रहा है कांगड़ा पेंटिंग की वर्कशॉप में, कांगड़ा पेंटिंग को प्रमोट करने में। नेक्स्ट है गोधू। ये जो पेंटर थे मनाकू कांगड़ा रियासत के, उनके भतीजे थे ये। इन्होंने जो पेंटिंग की कला थी वो अपने अंकल यानी कि मनाकू जी से बहुत ही गहरी इसमें सीखी। ये भी संबंध रखते हैं पेंटिंग वर्क से, क्योंकि इन्होंने पेंटिंग को अडॉप्ट किया अपने अंकल जी से। इनका संबंध भी राजा संसार चंद टू के समय काल में ही रहा है। उसी समय में इन्होंने जो कांगड़ा पेंटिंग की वर्कशॉप थी उसमें कांगड़ा पेंटिंग को प्रमोट कराने में काफी इंपॉर्टेंट रोल अदा किया है। नेक्स्ट बात करते हैं मंडी के पेंटर के बारे में। तो पुरानी जो पेंटिंग है मंडी की, उसमें बेसिकली दर्शाया गया है जो मंडी के राजा थे केशव सेन, उनके बारे में। और ये पेंटिंग है पंद्रह सौ पचानवे ईस्वी की। राजा समर सेन के समय काल में एक कलाकार थे जिनका नाम था गुलेर बख्श। इनको मंडी रियासत से गुलेर भेजा गया था बेसिकली ट्रेनिंग के लिए। गुलेर बख्श ने जो बेसिक ट्रेनिंग थी पेंटिंग्स की उसको प्राप्त किया गुलेर रियासत थे। उसके बाद इन्होंने मंडी में काफी इंपॉर्टेंट रोल अदा किया पेंटिंग्स को प्रमोट करने में। कुल्लू के पेंटर के बारे में बात करें तो कुल्लू का जो स्टाइल था पेंटिंग का वो फेमस हुआ राजा प्रीतम सिंह के समय काल में। इन्होंने जो राजा प्रीतम सिंह थे और जो कुल्लू के पेंटर थे उन सब ने मिलके जो कुल्लू स्टाइल की पेंटिंग है उसको काफी हद तक बहुत ही ज्यादा प्रमोट किया और उसमें ग्रोथ देखी गई। तो इंपॉर्टेंट पेंटर है कुल्लू के, उनका नाम है सजनू। सजनू जो है वो बहुत ही फेमस पेंटर रहे हैं कुल्लू के। नेक्स्ट बात करते हैं चंबा पेंटर के बारे में। तो चंबा में जो जितनी भी वॉल पेंटिंग्स हैं जो बेसिकली दर्शाई गई हैं अखंड चांदी पैलेस में, लक्ष्मी नारायण टेम्पल में, तो ये सारी पेंटिंग्स या वॉल पेंटिंग्स जो है बनाई गई हैं खुद अपने हाथों से दुर्गा पेंटर के द्वारा और मियां तारा सिंह पेंटर। ये दो मुख्य पेंटर रहे हैं चंबा के जिन्होंने वॉल पेंटिंग्स को काफी प्रमोट किया है चंबा में। इसके अलावा जो चंबा के काफी फेमस पेंटर रहे हैं जिनके बारे में हमें अभी बात की, निक्का पेंटर। राजा राज सिंह के समय काल में निक्का पेंटर थे और इन्होंने चंबा पेंटिंग्स को भी काफी प्रमोट किया था।
इसके अलावा कुछ बॉल Painters थे हिमाचल में जो फेमस रहे हैं, जिनके बारे में बात करें तो नंबर वन थे मोहम्मदी, दूसरे थे घैया राम, तीसरे थे गोवर्धन कायस्थ। ये तीन अदर Painters भी रहे हैं जिनका बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल रहा है बॉल पेंटिंग्स को प्रमोट करने में। नेक्स्ट बात करते हैं modern Painters के बारे में। तो हिमाचल में कुछ आधुनिक Painters भी रहे हैं, जैसे कि Nicholas Roerich, Nora Richards, BC Sanyal, Sardar Sobha Singh, Guru Chandulal Raina. इनमें से नोरा रिचर्ड्स जो थी वो बेसिकली एक थिएटर आर्टिस्ट थी, बट इनका काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल रहा है जो पहाड़ी पेंटिंग्स थी उसको प्रमोट करने में। वन बाय वन इनके बारे में बात करते हैं। नंबर वन है निकोलस रॉरिक। बेसिकली इनका जन्म जो था वो सेंट पीटर्सबर्ग रशिया में हुआ था 1874 में। ये काफ़ी ज़्यादा प्रभावित थे दुनिया के जो फेमस कलाकार थे उनसे और उनको अपना आइडल्स भी मानते थे, जैसे Leonardo da Vinci and Michelangelo. ये इनके काफ़ी आइडल्स थे जो बेसिकली पेंटिंग से संबंध रखते थे। 1928 में इनका सामना हुआ हिमालयास के साथ और ये बहुत ही ज़्यादा सरप्राइजिंग थे हिमालय की सुंदरता को देख के। इन्होंने करीबन 7000 कैनवस हिमालय के ऊपर तैयार करके बनाए हैं। सिंपल शब्दों में कहें तो हिमालय के ऊपर इन्होंने लगभग 7000 पेंटिंग्स बनाई हैं। फेमस पेंटिंग्स जो इनकी रही हैं, drops of life, pearls of striving, the last angel, human deeds, dome city etcetera, बहुत सारी पेंटिंग्स इनके द्वारा बनाई गई हैं। इनकी मृत्यु उन्नीस सौ सैंतालीस में हुई थी और जो इनकी समाधि है वो रॉरिक आर्ट गैलरी जो कि नगर कुल्लू में है वहीं पे ही स्थापित है। और जो आर्ट गैलरी नगर में बनाई गई है वो इन्हीं की ही यादगार में बनाई गई है, जिसका नाम है रॉरिक आर्ट गैलरी। बहुत बार एग्जाम में पूछा भी जाता है रॉरिक आर्ट गैलरी कहाँ पे है, तो ये आपको मिलेगी नगर डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में। नंबर टू पे बात करते हैं नोरा रिचर्ड्स, जो बेसिकली ये क्या थे, थिएटर आर्टिस्ट या फिर कह सकते हैं एक एक्ट्रेस थी। इनका जन्म 1876 में आयरलैंड में हुआ था। ये 1911 में अपने पति के साथ भारत आई थी। 1920 में ये विधवा होगी। फिर 1925 में वापिस ये भारत आई और ये 1925 में सेटल होगी कांगड़ा वैली में। पहले 10 साल तक ये रही बनूरी कांगड़ा में, उसके बाद इन्होंने अपना घर शिफ्ट कर लिया अंद्रेटा में। अंद्रेटा में एक काफ़ी फेमस पेंटर रहे हैं सरदार शोभा सिंह, जो इनके काफ़ी अच्छे मित्र थे।
इन्होंने बहुत ही इंपॉर्टेंट सेवाएं प्रदान की है पहाड़ी पेंटिंग्स को प्रमोट करने में। बेसिकली ये थी तो थिएटर आर्टिस्ट, बट इन्होंने पहाड़ी पेंटिंग को भी काफ़ी प्रमोट किया अपने सहयोगियों मित्रों के साथ मिलके। इन्हें एक नाम से भी जाना जाता है, वो नाम है the great grand mother of Punjab theatre. तीसरे पे बात करते हैं बीसी सन्याल। इनका जन्म बेसिकली 1901 में असम के डिब्रूगढ़ में हुआ था। ये एक famous painter, sculpture, art teacher थे। इन्होंने जो 20वीं शताब्दी में इंडियन आर्ट जो थी उसको खुद विटनेस किया था, यानी जो 20वीं शताब्दी में भारत में कला में जो बढ़ोतरी देखी गई उसमें इनका सहयोग भी रहा है। इनके द्वारा बहुत सारी इंपॉर्टेंट पेंटिंग्स बनाई गई हैं, जैसे कि market scene, at the fair, Nizamuddin fair, refugee family, women and world etcetera. ये कुछ इनकी फेमस पेंटिंग्स हैं जो इनके द्वारा बनाई गई थी। इन्होंने भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेवाएं प्रदान की है पहाड़ी पेंटिंग्स को प्रमोट करने में। इनके सहयोग से ही जो पहाड़ी पेंटिंग है हिमाचल की उसको नेशनल और इंटरनेशनल लेवल तक अप्रोच मिली है। नेक्स्ट बात करते हैं सरदार शोभा सिंह के बारे में। इनका जन्म 1901 में गुरदासपुर डिस्ट्रिक्ट पंजाब में हुआ था। इन्होंने एक साल का कोर्स किया है आर्ट एंड क्राफ्ट में, और ये कोर्स किया गया इनके द्वारा इंडस्ट्रियल स्कूल था अमृतसर, वहां से। इनके द्वारा बहुत सारी फे-, फेमस पेंटिंग्स भी बनाई गई हैं, जैसे कि सोनी महिवाल, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछी भी गई है। दूसरा है पोर्ट्स ऑफ सिख गुरुस, जितने भी सिखों के गुरु रहे हैं उनके चित्र पोर्ट्रेट भी तैयार करके इनके द्वारा बनाए गए। कांगड़ा ब्राइड काफ़ी इंपॉर्टेंट, ये भी पेपर में पूछी जाती है। गद्दी बेले and etcetera many more paintings इनके द्वारा बनाई गई। जो फर्स्ट पोर्ट्रेट था कांगड़ा ब्राइड का, जो बेसिकली इन्हें प्राप्त हुआ था लेडी माउंटबेटन से। 1974 में पंजाब की सरकार ने में स्टेट आर्टिस्ट का एक दर्जा भी दिया। इनके द्वारा इनके नाम के ऊपर एक आर्ट गैलरी बनाई गई है जिसका नाम है सरदार शोभा सिंह आर्ट गैलरी, और ये बेसिकली आपको मिलेगी अंद्रेटा नियर पालमपुर डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में। काफी इंपॉर्टेंट है एग्जाम पर्सपेक्टिव से, बहुत बार एग्जाम में पूछी भी गई है। नेक्स्ट है पांच में गुरु चंदूलाल रैना जी। ये बेसिकली संबंध रखते हैं कांगड़ा स्कूल ऑफ पेंटिंग से। ये जो कांगड़ा रियासत में महाराजा संसार चंद के समय जो मनाकू Painters रहे हैं उन्हीं की वंशावली से ये नाइन्थ जनरेशन के पेंटर हैं, जिनका नाम है गुरु चंदूलाल रैना।
इनके द्वारा बहुत ही ज़्यादा सुपरवाइजिंग वर्क किया गया है कांगड़ा स्कूल में और कांगड़ा पेंटिंग को बहुत ही ज़्यादा बढ़ावा इनके समय काल में दिया गया और इन्होंने तब तक कांगड़ा स्कूल के जो पेंटिंग थी उसमें सहयोग किया जब तक इनकी सेहत ने इनका साथ दिया। नेक्स्ट बात करते हैं HIMBUNKAR के बारे में, काफी इंपॉर्टेंट है। HIMBUNKAR यानी कि Himachal Pradesh state handloom and handicraft weavers apex cooperative society limited. ये बेसिकली हिमाचल प्रदेश की ऐसी सोसाइटी है कोऑपरेटिव जिसको बेसिकली हैंडलूम्स और हैंडीक्राफ्ट्स जो वेवर्स हैं, बुनकर और हस्तकर, उनके द्वारा उनके लिए एक सोसाइटी बनाई गई है। इसकी स्थापना बेसिकली 1984 में की गई। इसका मुख्य उद्देश्य है कि एक तरह से ये प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कराते हैं जो भी हैंडीक्राफ्ट्स और हैंडलूम के आर्ट, आर्टिस्ट हैं उनको, और ये प्राइमरी कोऑपरेटिव सोसाइटी के रूप में भी काम करता है राज्य में। HIMBUNKAR के अंतर्गत नियरली 200 प्लस प्राइमरी कोऑपरेटिव सोसाइटी है आर्टिस्ट की हिमाचल में, आर्टिस्ट की, क्राफ्ट्समैन की, वेवर्स की, जो पूरे राज्य में फैली हुई हैं। इन 253 प्राइमरी कोऑपरेटिव सोसाइटी में से 89 ऐसी कोऑपरेटिव सोसाइटी है जो मुख्य तौर पे ऑर्गेनाइज और मैनेज की जाती है औरतों के द्वारा। तो विमेन एम्पावरमेंट के लिए भी काफी इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है HIMBUNKAR. HIMBUNKAR में बेसिकली अलग-अलग टाइप की आइटम्स को तैयार किया जाता है। हस्तकर और बुनकर इन सारी आइटम्स को बनाते हैं, जैसे कि ladies and gents shawls, mufflers, stoles, jackets, फिर तिब्बतियन कारपेट्स एक्सेट्रा। इन सारी चीजों को तैयार किया जाता है HIMBUNKAR के अंतर्गत। तो ये था वेरी इंपॉर्टेंट वीडियो लेक्चर जो बेसिकली हिमाचल के Painters के बारे में बताता है, Painters का क्या इंपॉर्टेंट रोल रहा है हिमाचली पेंटिंग्स को प्रमोट करने के लिए। इस वीडियो लेक्चर में हमने बात की HIMBUNKAR के बारे में। अगर आपको वीडियो लेक्चर पसंद आया है, वीडियो लेक्चर को Like करें, Share करें, Comment करें और आपके अपने चैनल theconcept को सब्सक्राइब करें। Thank You. जय हिंद, जय हिमाचल।